नमस्कार, मैं हूं चंद्रभान सिंह भदौरिया और आप देख रहे हैं CB Live. पहले आपको नए वर्ष की बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। और जैसा कि मैंने दो दिन पहले कहा था कि पंचायत चुनाव को लेकर एक वीडियो मैं और लेकर आऊँगा। आप सभी जानते हैं कि पंचायत चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा एमपी सरकार की अनुशंसा पर स्थगित कर दिए गए हैं और एमपी सरकार ने कहा है कि कोरोना के चलते ये चुनाव स्थगित किए जा रहे हैं, लेकिन मैं ये मानने को तैयार नहीं हूँ कि वजह कोरोना है। मेरा मुझे लगता है कि किसान आंदोलन के चलते सरकार अभी कोई रिस्क नहीं लेना चाहती, इसलिए चुनाव को कोरोना की आड़ में आगे बढ़ा दिया गया है। खैर, आधार तो मजबूत है कोरोना के नाम पे, चाहे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट हो, हर जगह सरकार अपनी बात दमदारी से रख सकती है, एक्सक्यूज़ तगड़ा है। लेकिन अब में से कई लोग ये कह रहे हैं कि अब क्या होगा आरक्षण का, कब चुनाव हो जाएंगे। तो जो मेरी राय है मैं यहाँ आपको बता रहा हूँ, मेरी अफसरों से बात हुई है, मैं जो आपको बता रहा हूँ उसको आप आयोग की ओर से अधिकृत जानकारी न माने, मेरा वर्जन माने, और अगर मुझे आप सही मानते हैं तो भरोसा कर लीजिए, नहीं मानते हैं तो आपकी मर्जी। आयोग के अधिकारियों का कहना है कि हमने फरवरी तक चुनाव स्थगित किए हैं, उसके बाद हम मार्च में कराने की स्थिति में हैं, लेकिन कोविड की स्थिति को देखते हुए तो मुझे ऐसा लगता है कि 20 मार्च के बाद ही ये बात जाएगी। और नगरीय चुनाव तीन महीने के लिए स्थगित किए थे, यानी कि मार्च 30 तक स्थगित किए थे। अब सवाल ये है कि पहले कौन से कराएंगे। आयोग की मंशा पहले पंचायत चुनाव कराने की है, उसके बाद नगरीय चुनाव कराने की। अब सरकार क्या कहती है ये भी देखने वाली बात होगी। कई लोग सवाल पूछ रहे हैं कि आरक्षण का क्या होगा। अफसरों का कहना है कि आरक्षण हो चुका है, अब दोबारा आरक्षण नहीं होगा, नए सिरे से नहीं होगा, उसकी ज़रूरत भी नहीं है। तैयारियां पूरी हो चुकी हैं, सब कुछ हो चुका है। ये कोविड पेंडेमिक के कारण चीज़ें आगे बढ़ी हैं, इसलिए नए सिरे से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए आप मान के चलिए निन्यानवे फीसदी आरक्षण वही रहेगा, एक प्रतिशत आरक्षण संशोधित हो सकता है अगर ये मामला बहुत आगे खिंच जाता है तो, एक बार फिर से एक्सटेंशन होता है तो। दूसरी चीज़, निर्वाचन नामावली का आप जानते हैं कि विधानसभा के हिसाब से प्रकाशन हो रहा है, लेकिन अब चूंकि चुनाव आगे बढ़ गया है, दो ढाई तीन महीने बाद वोटिंग होगी, इसलिए मान के चलिए कि पंचायत के लिए फिर से नामावली बनेगी, फिर से नामावली का प्रकाशन होगा, दावे आपत्तियां बुलवाई जाएंगी। इसलिए अगर आपको नाम जुड़वाना है, आपत्ति है, तो एक बार फिर से आपको मौका मिलेगा, ऐसा अफसरों का कहना है। तो जो आगे समय बढ़ा है उसमें अब आप दुखी और मायूस मत होइए। मुझे लगता है कि आप ज़्यादा मायूस हैं, लेकिन एक सिस्टम का हिस्सा है, क्योंकि ये सच है कि कई सरपंच जो मनमानी कर रहे हैं उनसे जनता त्रस्त है, युवा त्रस्त हैं, वो अब बदलाव चाहते हैं। लेकिन कुछ लोग अच्छा काम भी कर रहे होंगे, तो जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं उनको शुभकामनाएं कि अगले चुनाव में वो फिर से आ जाएं। जो युवा चुनाव लड़ना चाहते हैं उनको ये वक्त मिला है, अपने विजन के साथ जनता के बीच में जाएं। गड़बड़ियां हों तो कलेक्टरों को शिकायत करें, एक सौ इक्यासी पर डायल वन एट वन करें, सीएम समाधान पर शिकायत करें और इस तरीके से आप गड़बड़ी करने वाले सरपंचों की जांच करवाएं ताकि जनता के बीच में मैसेज जाए कि अगली बार आपके बीच में आते हैं तो आप देख लीजिए कि इन्होंने क्या गड़बड़ी की है। तब तक ये जो समय मिला है आपको, इसका इस तरीके से इस्तेमाल करें, एक्सपोज करें उन सरपंचों को जिन्होंने गड़बड़ी की है और तारीफ़ करें उन सरपंचों की जिन्होंने अच्छा काम किया है। हालांकि तारीफ़ वाले उंगलियों पे गिनने लायक मिलेंगे। खैर, सूचना देनी थी मुझे कि क्या स्टेटस है आरक्षण का, नामावली का, आपको बता दिया। और अब मेरे हिसाब से, मैं मतलब मैं चंद्रभान सिंह भदौरिया, मुझे ऐसा लगता है कि अब पंचायत चुनाव मार्च के अंतिम हफ्ते से लेकर अप्रैल 20 के बीच में होंगे, दो से तीन चरणों में, और निकाय चुनाव अप्रैल और मई के बीच में संभव है। ये भी संभव है कि उल्टा हो जाए कि पहले नगरीय चुनाव हो जाए मार्च अंत में दो चरणों में और उसके बाद पंचायत चुनाव हो, ऐसा मेरा असेसमेंट है। लेकिन जो आपको वक्त मिला है करीब करीब मुझे लगता है 80 से 100 दिन का, इस्तेमाल कीजिए, अपनी पैड बनाइए, पकड़ बनाइए और एक्सपोज कीजिए उनको जिन्होंने आपके गांव में गड़बड़ी की है। चैनल को सब्सक्राइब किया या नहीं खुद से पूछिए, नहीं किया हो, नए जुड़े हों तुरंत सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।